हाय दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा YouTube channel Sipa study point पर। आज हम लेके आए हैं आपके लिए परमाणु से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो किसी न किसी एग्जाम में कहीं न कहीं पूछे गए हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ये वीडियो देखना ना भूलें। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों का शेयर करें। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास। ये रहा हमारी आज की क्लास का पहला क्वेश्चन आपके सामने। पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? ऑप्शन है एवोगाद्रो, डाल्टन, न्यूटन या पास्कल। दोस्तों, इसका हमारा राइट आंसर होगा डाल्टन। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आपके लिए बता दें कि पदार्थ का परमाणु सिद्धांत डाल्टन ने प्रतिपादित किया था। उनके अनुसार पदार्थ अत्यंत छोटे-छोटे अविभाज्य कणों से मिलकर बना होता है, जिन्हें परमाणु कहते हैं। दोस्तों, हमारा सेकंड क्वेश्चन है, कौन से दो आधारभूत बल जो दो न्यूट्रॉनों के बीच आकर्षण बल उपलब्ध करा सकते हैं? ऑप्शन है गुरुत्व और स्थिर वैद्युत, कुछ अन्य बल, गुरुत्व और नाभिकीय या स्थिर वैद्युत और नाभिकीय। दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा गुरुत्व और नाभिकीय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। यह रहा आपके सामने। जब दो परमाणुओं के बीच आबंध बनता है तो प्रणाली की ऊर्जा वर्धित होती है या घटती है या वैसे ही रहती है या बढ़ती है या फिर घटती है। तो इसका राइट आंसर होगा घटती है। देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा हमारे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। परमाणु तत्व से उनतीस किससे संबंधित है? हाँ दोस्तों, परमाणु तत्व संख्या 29 किससे संबंधित है? ऑप्शन है block S, D block, P block या एफ ब्लॉक। हाँ दोस्तों, हम आपको समझा दें कि आवर्त सारणी में चार ब्लॉक होते हैं, जिसमें एस ब्लॉक होता है पहला, दूसरा पी ब्लॉक होता है, तीसरा डी ब्लॉक होता है और आखिर वाला एफ ब्लॉक होता है। एफ ब्लॉक आवर्त सारणी के अंदर इसलिए डिजाइन नहीं किया गया कि एफ ब्लॉक जो टफ है इसलिए उसको डिजाइन नहीं किया गया। तो, तो इसका राइट आंसर है डी ब्लॉक। देखते हैं इसका कुछ एक्सप्लेनेशन है। अबाउ नियम के नियम की सहायता से लगभग सभी तत्वों के सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाए जा सकते हैं। इस प्रकार ऊर्जा के बढ़ते क्रम में S block, P, D, F block में बांटा गया है। कॉपर तथा क्रोमियम दोनों जिसका पर, जिसका परमाणु क्रमांक उनतीस और 24 है, जो डी ब्लॉक में रखे जाते हैं। चलो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कैथोड किरणें होती हैं। ऑप्शन है अल्फा कणों की स्ट्रीम, इलेक्ट्रॉन की स्ट्रीम, विद्युत चुंबकीय तरंग या विकिरण। तो हमारा आंसर होगा इलेक्ट्रॉन की स्ट्रीम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? ऑप्शन है फ्लोरीन, सोडियम, क्लोरीन या ऑक्सीजन। तो हमारा इसका राइट आंसर होगा फ्लोरीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाँ दोस्तों, इसका एक्सप्लेनेशन है कि सर्वाधिक विद्युत ऋणी तत्व फ्लोरीन है, जबकि सर्वाधिक विद्युत धनात्मक जो तत्व होता है वो फ्रेंसियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है? ऑप्शन है प्रोटॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या या उपयुक्त सभी। तो हमारा राइट आंसर होगा इलेक्ट्रॉनों की संख्या। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किसी तत्व के तुल्यांकी भार तथा संयोजकता का गुणनफल किसके बराबर होता है? ऑप्शन है वाष्प घनत्व, सापेक्ष ताप, परमाणु भार या अणुभार। तो हमारा इसका राइट आंसर होगा परमाणु भार। देखिए, किसी तत्व के तुल्यांकी भार संयोजकता का गुणनफल उसके परमाणु भार के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आणविक कक्षा का अभिन्यास किसी नियंत्रित होता है? हाँ, ये तो ये कह रहा है कि आणविक कक्षा का जो अभिन्यास होता है वो किससे नियंत्रित होता है? ऑप्शन है मुख्य क्वांटम संख्या, चुंबकीय क्वांटम संख्या, प्रचक्रण क्वांटम संख्या या दिगंधी क्वांटम संख्या। तो इसका राइट आंसर होगा चुंबकीय क्वांटम संख्या।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। एक्सप्लेनेशन दे रखा है, आणविक कक्षा का अभिन्यास चुंबकीय क्वांटम संख्या से निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तत्व के परमाणु का परमाणु क्रमांक सत्रह है और द्रव्यमान संख्या छत्तीस है, उसके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या है। ऑप्शन है सत्रह, उन्नीस, तिरपन या छत्तीस। इसका राइट आंसर होगा उन्नीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अधिकतम द्रव्यमान किसका है? ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन का, प्रोटॉन का, न्यूट्रॉन का या हाइड्रोजन न्यूक्लियस का। तो इसका राइट आंसर होगा न्यूट्रॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ये इसमें आपके सामने थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। जो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है ये इतना है, प्रोटॉन का द्रव्यमान one point zero zero seven two eight M U, neutron का द्रव्यमान one point zero zero eight six seven M U और हाइड्रोजन न्यूक्लियस का द्रव्यमान one point zero seven eight three A M U. Next question देखते हैं, प्रोटॉन की समान संख्या किंतु न्यूट्रॉन की भिन्न भिन्न संख्या वाले परमाणुओं को क्या कहते हैं? ऑप्शन है धनायन, ऋणायन, समस्थानिक या हिग्स बोस बोसन। तो हमारा राइट आंसर है समस्थानिक। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका एक्सप्लेनेशन करते हैं कि एक ही तत्व, एक ही तत्व के परमाणु जिस, जिनकी परमाणु संख्या समान होती है, द्रव्यमान संख्या भिन्न होती है, समस्थानिक कहलाते हैं। हाइड्रोजन परमाणु के तीन समस्थानिक जो प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम है। हाँ दोस्तों, कई बार हमसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक है, तो आंसर में आएगा कि हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक है। ये भी पूछ लिया जाता है कि कौन कौन से, इनमें से एक भी तीन दे दिया जाता है और ये पूछ लेता है कि इनमें से हाइड्रोजन का समस्थानिक कौन सा है। तो ये दोस्तों ये तीनों हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम, ये तीनों के तीनों ही हाइड्रोजन के समस्थानिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये कोई समान परमाणु संख्या वाले न्यूक्लियस को क्या कहते हैं? ऑप्शन है समपरासरी, समस्थानिक, समावयव, समदाब, संभार। तो इसका राइट आंसर होगा समस्थानिक।
इसका एक्सप्लेन है समान परमाणु क्रमांक वाले, जिसका परमाणु क्रमांक जो समान होता है उन्हें न्यूक्लियॉइडों को समस्थानिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आवोगाद्रो संख्या का मान कितना होता है? ऑप्शन है six point two zero three into ten की power two two, option B six point two three into ten की power two three, option C six point zero two three into ten की power two four, option D six point zero two three into ten की पावर टू फाइव। इसका राइट आंसर होगा six point two zero into ten की पावर टू थ्री। देखिए दोस्तों, किसी तत्व के एक ग्राम परमाणु, किसी तत्व के एक ग्राम परमाणु के एक मोल में उपस्थित परमाणु की संख्या को क्या कहा जाता है? आवोगाद्रो संख्या कहते हैं। ठीक है, और ये आवोगाद्रो संख्या का मान है जैसे हम एन से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक न्यूक्लियॉन नहीं है? न्यूक्लियॉन नहीं है। ऑप्शन है प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन या पॉजिट्रॉन। हमारा राइट आंसर होगा पॉजिट्रॉन एक न्यूक्लियॉन नहीं है, जबकि प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन तीनों के तीनों ही न्यूक्लियॉन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है उसके न्यूक्लियस में प्रोटॉनों की संख्या पर, न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या पर, न्यूक्लियस के इर्द गिर्द घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर, न्यूक्लियस में न्यूक्लियॉनों की संख्या पर। इसका राइट आंसर होगा न्यूक्लियस में प्रोटॉनों की संख्या पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु न्यूक्लियस बने होते हैं। ऑप्शन है प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉनों से, प्रोटॉन और आइसोट्रोनों से, इलेक्ट्रॉनों और न्यूट्रॉनों से, या फिर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से। इसका राइट आंसर होगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों से। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये परमाणु के न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, न्यूक्लियस प्रोटॉन न्यूट्रॉन पाए जाते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर कक्षा में पाए जाते हैं और परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पाए जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु का संगठन करने वाले तीन मौलिक कण कौन कौन से हैं? ऑप्शन है प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और मोशन। ऑप्शन बी है प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और photon. Option C proton, electron और न्यूट्रॉन। तो इसका राइट आंसर होगा option number C, proton, electron और न्यूट्रॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये एक्सप्लेनेशन दिया है, दिया हुआ है, हम देखते हैं एक्सप्लेनेशन में। परमाणु का संगठन करने वाले तीन मौलिक कण जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉनों की खोज जे जे टॉमसन ने कैथोड किरणों में की। प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की थी। ये एक धनावेशित कण है जबकि इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित कण है। हाँ, कि जो इलेक्ट्रॉन है वो एक ऋणावेशित कण है, जबकि प्रोटॉन क्या है जिसकी रदरफोर्ड ने खोज अल्फा कणों की बौछार करके नहीं रदरफोर्ड ने उसका आविष्कार किया था, वो एक धनावेशित कण है। न्यूट्रॉन एक उदासीन कण है, इसकी खोज जेम्स चैडविक ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक परमाणु के तीन आधारभूत अवयव कौन से हैं? ऑप्शन है, ऑप्शन ए प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तथा I ion, option B proton, neutron तथा electron, option C protium, deuterium तथा ट्राइटियम, या ऑप्शन डी प्रोटॉन, न्यूट्रियो न्यूट्रिनोस या आयन। इसका राइट आंसर होगा proton, neutron, electron. Next question देखते हैं। परमाणु क्रमांक 20 वाले परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है? दोस्तों आपको बता दें, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 2882 है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे निकालते हैं हम आपको बताते हैं। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालने के लिए one S two, two S two, two P six, three S two, three P six. इसलिए अगर हम देखते हैं इसके जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है टू सिक्स और ये टू मिलके एट, टू और ये सिक्स मिले एट और लास्ट में थ्री।
P two. देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। ये हमारे सामने परमाणु क्रमांक ट्वेंटी वाले परमाणु इलेक्ट्रॉन विन्यास दिया हुआ है। कोष के एल एम एन के रूप में हमें इस इलेक्ट्रॉन विन्यास को संख्या है टू एट एट टू के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन जीरो सिक्स तत्व की खोज किसने की थी? ऑप्शन है Rutherford, option B Seaborg, option C Lorentz, option D Kurchatov. इसका राइट आंसर होगा सीबोर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस यौगिक को चिन्हित कीजिए जिसमें आयनी सहसंयोजक तथा उपसहसंयोजक आबंध हैं। ऑप्शन है one H four C L, S O three, H two O, S O two. तो आपको बता दें option A ammonia, ammonium chloride है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए। ये जल है, ये सल्फर डाइऑक्साइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कुछ एक्सप्लेनेशन दे रखे हैं यहाँ पे। देखिए कि अमोनियम क्लोराइड का जो सूत्र है N H four C L में अमोनियम आयन में N H four plus ion होते हैं और क्लोराइड में सी एल माइनस के बीच एक बना आबंध आयनी आबंध के रूप में जाना जाता है। जबकि अमोनियम आयन में नाइट्रोजन आयन में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन परमाणु के बीच में जो बना बंध सहसंयोजक बंध होता है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आयन नाइट्रोजन आयन में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन परमाणु के बीच जो बंध बना होता है उसे कौन से बंध बना होता है, उसको बोलते हैं सहसंयोजक बंध। आगे देखते हैं, उसमें सहसंयोजक आबंध भी उपस्थित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमोनिया का एक गुण कौन सा है? ऑप्शन है ये जल में अविलेय होता है, ये गंध रहित गैस है, ये पीत गैस होती है, इसके जलीय विलयन में लाल लिटमस नीला हो जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा इसके जलीय विलयन में लाल लिटमस नीला हो जाता है। आज की क्लास का हमारा आखिरी क्वेश्चन दोस्तों, आपको बता दें अमोनिया एक तीक्ष्ण गंध वाली गंध वाली रंगहीन, जिसका कोई रंग नहीं होता, रंगीन गैस है। ये जल में अति विलय अमोनियम हाइड्रोक्लोराइड अमोनियम का जलीय विलयन है। ये एक लाल लिटमस को नीला कर देती है। आखिरी क्वेश्चन देखते हैं कि पुरानी किताबों का जो कागज है वो भूरा किस कारण से होता है? ऑप्शन है लगातार उपयोग से, ऑप्शन बी समान तन की कमी से, ऑप्शन सी सी धूल जम जाने से, ऑप्शन डी सेलुलोस के ऑक्सीकरण से। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी सेलुलोस के ऑक्सीकरण से।
ये थे हमारी आज की क्लास के मोस्ट 25 क्वेश्चंस जो परमाणु से संबंधित क्वेश्चंस जो प्रीवियस कहीं न कहीं किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लॉकडाउन का पालन करें, अपने घर पे रहें और एक एग्ज़ाम जल्दी अनाउंसमेंट होने वाली है, एग्ज़ाम की तैयारी करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ। Thank you so much.